सब्सक्राइब कीजिए Student Point Academy चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए स्टडी से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, Student Point Academy में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम करने जा रहे हैं alternating current AC and direct current DC. Okay, इस टॉपिक पर बात। तो क्या है Alternating Current और क्या है डायरेक्टिंग, Direct Current और कहां पर ये यूज होता है। ओके, अल्टरनेट कहां पर, अल्टरनेट करंट जो है एसी करंट कहां पर यूज होता है, डीसी करंट कहां पर यूज होता है, इन सभी के बारे में यहां पर डिटेल में बात करने वाले हैं। तो आइए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। So we have learn about non oscillatory current flowing in a one direction. आपको पता है, आपने एक करंट के बारे में पढ़ चुके हैं जो है नॉन ऑक्सिलेटरी करंट। क्या कहते हैं उसे students? Non oscillatory current. Non oscillatory current मतलब ऐसा करंट जिसका ऑक्सिलेशन नहीं होता। इट मींस ऐसा करंट जो एक ही डायरेक्शन से फ्लो होता है। सिंपल सी बात है, मान लीजिए अगर मैं यहां पर एक सर्किट डायग्राम बनाता हूं, ओके, जैसे मान लीजिए ये एक सर्किट डायग्राम बना ली यहां पर हमने, ओके, और यहां पर हमने बैटरी से कनेक्ट कर दिया, ओके, ये पॉजिटिव और ये निगेटिव। तो करंट किस डायरेक्शन में फ्लो होता है? पॉजिटिव से negative, okay, positive to negative flow होता है। तो करंट जो है पॉजिटिव से निगेटिव की ओर जाएगा, जिस तरह से इस एक्सपेरिमेंट को हमने देखा है। ओके, इस तरह के एक्सपेरिमेंट इसके पहले भी हमने किए हुए। ओके, यहाँ पर क्या होता है, करंट जो है पॉजिटिव से निगेटिव की ओर एक ही डायरेक्शन में फ्लो होता है। इस कंडक्टर के थ्रू ऐसे जाएगा, ओके, इधर जाएगा, फिर इधर से ये इधर जाएगा। ओके, मतलब यहां पर हो क्या रहा है कि करंट जो है वो पॉजिटिव से निगेटिव की ओर जा रहा है। ओके, जब हम सिंगल सेल में ऐसा बात करते हैं तो वो पॉजिटिव से निगेटिव की ओर जाता है, उसका एक ही डायरेक्शन है कि वो पॉजिटिव से निगेटिव की ओर जाएगा। ओके, वो उसका एक ही <clears throat> फ्लो होता है, जिसे हम नॉन ऑक्सिलेटरी करंट कहते हैं, जो ऑक्सिलेट नहीं होता। ऑक्सिलेट मतलब कौन सा होता है? जो इधर भी जाएगा और जो इधर भी जाएगा, ओके, उसे कहते हैं ऑक्सिलेशन। मींस पेंडुलम होता है ना स्टूडेंट्स, पेंडुलम, ओके, तो पेंडुलम क्या होता है, इधर भी हिलता है और इधर भी जाता है, तो उसका एक ऑक्सिलेशन होता है। तो Direct Current जो है ये ऑक्सिलेट नहीं होता। In a circuit from the coil to coil, okay, एक सर्किट में क्या होता है, कॉइल से कॉइल तक एक करंट चलता है, coil to coil to the cell. Such is a current is called direct current. और ऐसे करंट को हम Direct Current या फिर शॉर्ट फॉर्म में डीसी बोलते हैं। As against a current changing in a magnitude and direction after equal interval of time which is called alternating current AC. और मान लीजिए कि अगर कोई ऐसा करंट है जो अपने डायरेक्शन को किसी समय पर चेंज करता है, okay, after equal interval of time, मतलब हर एक समय के बाद वो अपने डायरेक्शन को चेंज करता है, तो उसे एसी करंट कहेंगे। एसी करंट की ओर भी बढ़ेंगे। सबसे पहले Direct Current देख लीजिए। Direct Current के बारे में हम क्या कहते हैं कि Direct Current का जो फ्लो है, ओके, ये है करंट, ओके, ये जो बार, ये जो ग्राफ है, यहाँ पर ये जो लाइन है करंट शो कर रही है और ये टाइम शो कर रही है, और ये Direct Current जो है ऐसे स्ट्रेट जाता है, सीधा जाता है, एक ही डायरेक्शन में बढ़ता है, ओके, वो दो डायरेक्शन में नहीं जाता, एक ही डायरेक्शन की ओर जाएगा, उसे हम Direct Current कहेंगे। और जो अपना डायरेक्शन चेंज करता है उसे अल्टरनेट करंट कहेंगे। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर देखिए, the direct current can increase, direct current के बारे में बात हो रही है, Direct Current इंक्रीज हो सकता है, okay, direct current can increase, direct current can stable और Direct Current can रिड्यूस। तो Direct Current बढ़ सकता है, Direct Current स्टेबल रह सकता है और Direct Current रिड्यूस भी हो सकता है, but it is not oscillatory, पर वो ऑक्सिलेटरी नहीं होगा। ऑक्सिलेटरी मींस इस तरह से मान लीजिए ये एक ग्राफ है, ओके, तो Direct Current क्या शो करता है, Direct Current एक सीधी लाइन शो करता है, पर ऑक्सिलेशन मींस क्या होगा, इस तरह से चलेगा, ओके, तो इस तरह से चलता है अल्टरनेट करंट। तो अल्टरनेट करंट इस तरह से चलता है, Direct Current इस तरह। अभी हम अल्टरनेट करंट के बारे में बात कर रहे हैं, अभी Direct Current के अल्टरनेट, अभी Direct Current के बारे में बात कर रहे हैं, अब अल्टरनेट करंट की ओर देखेंगे। This is known as graphically in a figure. Alternating current is oscillatory. जहां जिस तरह से आप ग्राफिकली यहां पर देख रहे हैं, Alternating Current जो है आपको ये दिखाई दे रहा है, ये है एसी करंट, और ये आपको किस तरह से दिख रहा है, ऑक्सिलेटरी रूप में, मतलब ऑक्सिलेशन हो रहा है, इस तरह से दिख रहा है। As shown in the graph it increase to maximum, ये बढ़ता है, देखिए यहां पर जीरो होगा, इधर वन टू थ्री, यहां पर होगा minus one minus two minus three, okay. तो यहां पर दो साइड हो रही है, ओके, दो साइड है, या तो वो इधर बढ़ेगा या फिर इधर बढ़ेगा, ओके। यहाँ पे आप निगेटिव पॉइंट मत समझिए, मतलब ये मत समझिए कि भाई करंट और निगेटिव के जा रहा है, करंट निगेटिव नहीं हो सकता कभी, ओके। तो देखिए, तो या तो ये बढ़ेगा, ओके, देखिए as shown in a figure it increase to maximum, ये बढ़ता है, देन रिड्यूस टू जीरो, फिर वापस यहाँ पे मैक्सिमम की ओर जाके वापस जीरो की ओर आता है, क्योंकि ये पोजीशन में जीरो है, okay, and reduce to zero and increase to maximum in other direction, और दूसरे डायरेक्शन, पहले इस डायरेक्शन में मैक्सिमम हुआ, फिर जीरो पे आया, फिर इस डायरेक्शन में मैक्सिमम हुआ, फिर जीरो पे गया, फिर इस डायरेक्शन में मैक्सिमम आएगा, फिर जीरो पे जाएगा और फिर इस डायरेक्शन में मैक्सिमम होगा। The oscillation of alternating current occur in sinusoidal manner. और ऑसिलेशन जो होता है, oscillation of the alternating current, alternate current का जो ऑसिलेशन होता है वो साइनसोइडल मैनर में दिखाई देता है। मतलब ये जो आप दिख रहे हैं, देख रहे हैं, ये जो ओके यहाँ पर ये पैटर्न दिख रहे हैं, इसे साइनसोइडल मैनर कहा जाता है with time and hence is shown by symbol. और इसलिए अल्टरनेट करंट को ये जो सिंबल दिख रहे हैं ना आप, इस सिंबल से शो किया जाता है। ओके, हमें, हम इसको मैथ्स में सिमिलर के लिए यूज करते हैं। ओके, उसी तरह से साइंस में अल्टरनेट करंट के लिए ये सिंबल यूज करते हैं कि अल्टरनेट करंट कैसा होता है, ऑक्सिलेटरी होता है। ओके, तो ये सिंबल के थ्रू दिखाया जाता है कि ये साइनसोइडल मैनर होता है, ऑसिलेशन शो करता है। तो इस तरह से सिंबल को दिखाते हैं, ऐसे मत दिखाइएगा, ओके, ऐसे दिखाइएगा, दोनों में साइन में फर्क है, देखिए, है ना, तो इस तरह से दिखाना है। नाउ आइए अब दोनों के बारे में बात करते हैं। Direct current, direct current flow in a one direction. Direct current क्या होता है भाई, एक ही डायरेक्शन में फ्लो होता है, जो हमने अभी पढ़ा है। अल्टरनेट करंट जिसे हम कहते हैं AC, okay, alternate current flow in a periodic manner. Okay, alternate current जो है एक अपने टाइम अनुसार फ्लो होता है in one cycle in a forward and reverse direction. ये दोनों डायरेक्शन में, ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में भी फ्लो करता है और रिवर्स डायरेक्शन में भी फ्लो करता है। इट मींस अगर मैं अल्टरनेट करंट के बारे में अगर बात बताऊं तो मान लीजिए एक सर्किट डायग्राम हम यहाँ पर बना लेते हैं। ओके, ये रही एक सर्किट डायग्राम, यहाँ पर हमने लगा दिया ओके पॉजिटिव और निगेटिव साइन। तो यहाँ पर जो करंट है, जनरली सर्किट डायग्राम में जो करंट होता है वो पॉजिटिव से निगेटिव की होता है, पर अल्टरनेट करंट की बात करें तो ये करंट इधर भी फ्लो हो सकता है, इधर भी फ्लो होगा, इधर भी फ्लो होगा, इधर भी फ्लो होगा। ओके, तो इस तरह से ये अब एक समय के हिसाब से, जैसे एक उसका टाइम होता है उस टाइम के हिसाब से ये ऑसिलेशन अपने करते रहता है, कभी वो इधर भागेगा, कभी इधर भागेगा, कभी इधर भागेगा, कभी इधर भागेगा। ओके, तो ये है अल्टरनेट करंट, और Direct Current सीधे चलता है अपने एक ही डायरेक्शन में। तो ये था स्टूडेंट्स अल्टरनेट करंट और Direct Current के बारे में information. In India the power station generating electricity, तो हमारे इंडिया में भी पावर स्टेशन है जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं। One cycle change one by fifty, that is the frequency of AC, means alternate current is 50 hertz. तो देखिए वन साइकिल मतलब जो करंट का जो साइकिल होता है, एक साइकिल, ओके, एक ऑसिलेशन या एक साइकिल ये कंप्लीट होता है वन बाय फिफ्टी, मतलब एक सेकंड में 50 बार, ओके, जिसे हम कहते हैं 50 हर्ट्ज। ओके, तो 50 cycle per second, okay, one by fifty means 50 cycle per second. When the electric power is transmitted over a long distance, और जब देखिए स्टूडेंट्स इलेक्ट्रिक पावर, देखिए हमारा घर यहाँ पर है और इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन तो बहुत दूर दूर है, और उतने दूर से हमारे घर तक जो इलेक्ट्रिक करंट सप्लाई किया जाता है, ओके, अब ये इतने दूर से हमारे घर तक ऐसे इलेक्ट्रिक करंट सप्लाई किया जाता है, ओके, तो Alternating Current में Alternating Current की एक प्रॉपर्टी होती है कि वो ऑक्सीलेट करता है। ओके, एक साथ एक ही डायरेक्शन में नहीं बहता, ऑक्सीलेशन करता है और ऑक्सीलेशन करते समय वो कभी इधर कभी उधर चलते रहता है। इसके कारण उसमें एक प्रॉपर्टी होती है कि वो दूर तक भी जाएगा तो भी करंट लॉस नहीं होता, बहुत कम करंट लॉस होता है, ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम करंट वो फ्लो करके लेके जाता है। It beneficial to have in AC form as it result into maximum power minimum power loss during a transmission. तो जब भी अल्टरनेट करंट का ट्रांसमिशन होता है तो ट्रांसमिशन के समय पावर का लॉस जो होता है वो कम से कम होता है, मिनिमम होता है, मतलब ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी वो कैरी करके लेकर जाता है। पर अगर इसी की अगर हम Direct Current की बात करें और इतने दूर से अगर हम Direct Current को लेकर आए तो पावर का लॉस होते चले जाता है। So student, the current which are use in our house is alternate current. तो हमारे घर में जो स्विच बोर्ड्स लगे होते हैं, जैसे यहाँ पर देख रहे हैं अलग अलग रूम्स यहाँ पर देख रहे हैं, और यहाँ पर देखिए जो स्विच बोर्ड्स है जहां पर TV, okay, computers, TV, fridge, oven, ये सारी जो चीजें चल रही है ये किसके भरोसे चलती है? तो ये चलती है एसी मींस अल्टरनेट करंट के भरोसे। पर हमारे घर में अगर कोई बैटरीज है तो वो डीसी के रूप में काम आती है। ओके, तो स्टूडेंट्स ये था Alternating Current और Direct Current के बारे में इंफॉर्मेशन। I hope that alternate current और Direct Current क्या है और इसकी इंफॉर्मेशन आपको पूरी तरह से क्लियर हो चुकी होगी। ओके, तो स्टूडेंट्स अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए Student Point Academy. तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय बाय।